Welcome to Nayan Ultimate. उम्मीद है कि आप सब लोग अच्छे होंगे। हम लोग मध्यकालीन बिहार का इतिहास पढ़ रहे थे। इसमें दो क्लासेस आप लोगों का पहले हो चुका था। जिन लोगों ने पिछला वाला क्लास नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ मैं, आप लोग जा कर के देखें। साथ में आज यहाँ पर तीसरा क्लास हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले देखते हैं, हमने उसी दिन बात किया था कि 1580 में क्या हुआ था कि मुगल सम्राट अकबर ने क्या किया था, मुगल साम्राज्य का एक सूबा बिहार में बनाया। अकबर के समय में क्या था, मुगल सम्राट का टोटल 12 सूबा था, जिसमें से एक जो है बिहार को बनाया गया। ये पिछला वाला दिन, पिछला दिन ही मैंने ये बता दिया था। और मुनीम खां को जो है गवर्नर नियुक्त किया था बिहार का। इसके बाद 1621 ईस्वी में क्या होता है, जहांगीर ने क्या किया, मुगल सम्राट जहांगीर ने क्या किया, अपने पुत्र राजकुमार परवेज को बिहार का सूबेदार बनाता है। हम लोग यहाँ पे उन्हीं घटनाओं को पढ़ रहे हैं मध्यकालीन में जिसका संबंध बिहार से है। आप लोग ज़्यादा जानकारी के लिए मध्यकालीन भारत का इतिहास जरूर पढ़ें, ठीक है। हम लोग इन्हीं घटनाओं को पढ़ रहे हैं मध्यकालीन में जिसका संबंध बिहार से रहा है। इसके बाद देखो 1621 में क्या हुआ, जहांगीर ने क्या किया, अपने पुत्र राजकुमार परवेज को बिहार का सूबेदार नियुक्त करता है। इसके बाद सोलह में औरंगजेब और उसका भाई दारा शिकोह के बीच में युद्ध होता है, जिसमें औरंगजेब विजय होता है। विजय होने के बाद राजकुमार अजीम को जो है बिहार का सूबेदार बनाया। राजकुमार अजीम का ही पुत्र का नाम था फारूक सियार, जिसका जन्म पटना में होता है और वह पहला मुगल शासक था या मुगल सम्राट था जिन्होंने अपना राज्याभिषेक 1713 में पटना में किया था। मुगल सम्राट 1713 में जो है राजा बना था सैयद बंधुओं के सहायता से। सैयद बंधु जो थे वो किंग मेकर के नाम से मध्यकालीन में जाने जाते थे। आप लोग पढ़ोगे मध्यकालीन भारत में, और उसका संबंध पटना से ही रहा है किंग मेकर का, ठीक है। समझ में आ गया होगा कि 1580 में अकबर ने क्या किया, मुगल साम्राज्य का उस समय 12 सूबा था, उसमें से एक बिहार को बनाया, मुनीम खां को बिहार का गवर्नर बनाया था, ठीक है। 1621 में फिर जहांगीर अपने पुत्र राजकुमार परवेज को बिहार का सूबेदार बनाता है। फिर सोलह में औरंगजेब और दारा के बीच युद्ध होता है, जिसमें औरंगजेब विजयी होता है और राजकुमार अजीम को जो है बिहार का सूबेदार बनाया जाता है। और इसके बाद इसी का पुत्र फारूक सियार होता है, जो कि पहला मुगल सम्राट था जिसका राज्याभिषेक पटना में किया गया। देखो तो यहाँ से एक प्रश्न ये बनेगा, सबसे पहला प्रश्न बेहद ही इंपॉर्टेंट, कि वैसा कौन सा मुगल सम्राट था जिन्होंने अपना राज्याभिषेक पटना में कराया था। तो आप लोग उसको याद रखो कि कौन था, फारूक सियार। आप लोग इस बात को दिमाग में बैठा लो। अब हम लोग यहाँ पे आगे पढ़ने वाले हैं कि बिहार के साथ साथ बंगाल के नवाबों की क्या स्थिति थी। देखो तो फारूक सियार के काल में ही क्या हुआ, फारूक सियार के काल में 1717 में क्या होता है, मुर्शिद कुली खां को बंगाल का सूबेदार बनाया गया। आगे चलकर क्या किया उन्होंने, मुगल साम्राज्य की कमजोर स्थिति का फायदा उठा करके बंगाल को स्वतंत्र राज्य के रूप में नींव डाली। तो यहाँ से एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है, बेहद ही इंपॉर्टेंट है, कि बंगाल की को स्वतंत्र राज्य की स्थापना स्थापना करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो आप लोग याद रखना मुर्शिद कुली खां। उन्होंने क्या किया, मुर्शिद कुली खां ने राजधानी पहले ढाका हुआ करती थी बंगाल का, वहां से परिवर्तित करके मुर्शिदाबाद ले आया। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है ना, ढाका से राजधानी मुर्शिदाबाद किसने लाया? तो मुर्शिद कुली खां ने। इसके बाद एक सुजाउद्दीन शासक बनता है, फिर सरफराज खां बनता है। इसके बाद फिर 1740 में क्या होता है, गिरिया के युद्ध होता है। 1740 में गिरिया के युद्ध में सरफराज खां और अलीवर्दी खां के बीच होता है। इसमें अलीवर्दी खां कौन था? बिहार के नायाब सूबेदार था। उन्होंने उसको हरा दिया गिरिया के युद्ध में हरा करके, और मुगल साम्राज्य को दो करोड़ रुपए का नजराना दे करके नवाब का पद जो है हस्तगत कर लिया, यानी कि खुद नवाब बन गया, ठीक है। इसके बाद सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खां की मृत्यु होती है। मृत्यु के बाद क्या होता है, पुत्री का पुत्र सिराजुद्दौला नवाब बना। और अब मैं आप लोगों को एक प्लासी के युद्ध की कहानी बताने जा रहा हूँ, बेहद ही इंपॉर्टेंट। एक तो आप लोग डेट याद रखें कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था, तो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। कई बार तो ये सत्रह सौ सत्तावन पूछा गया है कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था, सत्रह सौ सत्तावन कई एग्जाम में क्वेश्चन आया है, तो आप लोग इसको जरूर याद रखना। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी की लड़ाई हुई थी, जिसमें अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था, तो रॉबर्ट क्लाइव। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था, तो रॉबर्ट क्लाइव। आप लोग इस पॉइंट को याद रखो, ठीक है, बेहद ही शानदार पॉइंट है, एग्जाम में आ सकता है। एक तो आप लोग ये याद रखो कि प्लासी की लड़ाई कब हुआ, तो सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। किसके किसके बीच हुआ, तो सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच। होता यह है कि सिराजुद्दौला का सेनापति मीर जाफर था, प्रधान सेनापति, जिन्होंने क्या किया, अंग्रेजों के साथ मिल करके सिराजुद्दौला के साथ विश्वासघात करके उसको युद्ध में हरा के उसकी हत्या कर दिया उसके पुत्र के द्वारा, ठीक है। इस तरह से सिराजुद्दौला की हत्या हो जाती है। इसके बाद मीर जाफर को जो है बंगाल का नवाब बना, ठीक है, मीर जाफर जो है नवाब बना। लेकिन मीर जाफर पे अंग्रेज बहुत ज़्यादा, मतलब अंग्रेजों के हाथ की कठपुतली थी। अंत में मीर जाफर ने त्यागपत्र दे दिया। फिर अंग्रेजों ने मीर जाफर का दामाद मीर कासिम को सत्रह सौ साठ में शासक बनाया। मीर कासिम चूंकि एक योग्य शासक था, वो चाहता था कि अंग्रेज जो है उसके शासन में हस्तक्षेप न करे। उन्होंने क्या किया, राजधानी को मुंगेर लाया। आप देखो राजधानी वाली इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बंगाल की राजधानी पहले ढाका थी, ढाका से मुर्शिदाबाद लाया किसने? मुर्शिद कुली खां ने। ढाका से मुर्शिदाबाद मुर्शिद कुली खां लाता है और मुर्शिदाबाद से मुंगेर किसने लाया? तो मीर कासिम। आप लोग याद रखने, एग्जाम में आ सकता है। वैसा कौन सा शासक था जिन्होंने बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद से परिवर्तित करके मुंगेर लाया? तो, तो मीर कासिम याद रखना। उन्होंने क्या किया कि बंदूक और तोपों की फैक्ट्री मुंगेर में लगाया और आधुनिकीकरण के लिए कई सारे कार्य किए। अंग्रेज इसके कार्यों को जो है सहन नहीं कर पाया और पुनः दोबारा क्या करता कि मीर जाफर को ही उन्होंने बंगाल का नवाब बनाया। इसके बाद क्या हुआ कि मीर कासिम, जिसको जो है पद से हटा दिया गया था, मीर कासिम, शाह आलम द्वितीय कौन था? ये मुगल बादशाह था, और शुजाउद्दौला, इन तीनों ने मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ एक सैन्य गठबंधन खड़ा किया और 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था। बक्सर का युद्ध होता है, उसमें अंग्रेजों की विजय होती है। तो अब देखो यहाँ से पॉइंट क्या बनेगा, बक्सर के युद्ध का नेतृत्व किसने किया था? तो हेक्टर मुनरो ने अंग्रेजों की तरफ से। और, और इधर से कौन था? तो मीर कासिम, शाह आलम टू और शुजाउद्दौला, तीन व्यक्ति इधर से थे। अब देखो एक और पॉइंट बनेगा कि प्लासी का युद्ध का नेतृत्व किसने किया था? तो रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। और बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था, याद रखना। और इस युद्ध में अंग्रेजों को जीतने के साथ ही क्या होता है, इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ में होती है। इसमें अंग्रेज क्या करता है, बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी प्रदान कर दी जाती है। तो ये आज आप लोगों को मध्यकालीन बिहार का इतिहास कंप्लीट हो गया। तो आप देखो आप लोगों को क्या करना है, आप लोग अच्छी तरीके से जो है वीडियो देखने के बाद शेयर जरूर करें और उसको देखने के बाद आप लोग एक बार किसी न किसी बुक से ज़रूर पढ़ें। आपको मैं उम्मीद दिलाता हूं कि BPSC के एग्ज़ाम में आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा और एग्ज़ाम तक मैं आप लोगों को पूरा बिहार विशेष कंप्लीट करा दूंगा। आने वाला अगला क्लास बिहार का भूगोल मैं लाऊंगा। बिहार के भूगोल का भी एक क्लास हो चुका था। इसके बाद आज हम लोग जो है आने वाले दिनों में जो है सारा चीज़ पढ़ाऊंगा, बिहार विशेष, करंट अफेयर और साइंस, इतना आपके एग्जाम होते होते कंप्लीट करा दूंगा। तो जो भी लोग वीडियो देखते हो शेयर जरूर करें। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये उम्मीद करता हूँ। अगर नहीं आया तो एक बार और देख लो, देखो एक बार ध्यान से और देख लो, जिसको जिसको नहीं आया, जिसको आ गया वो लोग जा सकते हो। देखो 1580 में क्या हुआ, अकबर ने मुगल सम्राट का एक सूबा बिहार में बनाया, मुनीम खां को गवर्नर बनाया। फिर 1612 में जहांगीर ने क्या किया, अपने पुत्र राजकुमार परवेज को बिहार का सूबेदार बनाता है। सोलह में औरंगजेब और दारा के बीच युद्ध में औरंगजेब विजय होता है और राजकुमार अजीम को बिहार का सूबेदार बनाया और उसका पुत्र फर्रुख सियर होता है, जिन्होंने क्या किया था, बिहार में में अपना राज्याभिषेक पटना में किया था। तो ये क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, वैसा कौन सा मुगल शासक था जिन्होंने अपना राज्याभिषेक पटना में किया था? तो फर्रुख सियर, आप लोग याद रखना। अब देखो बंगाल हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। फर्रुख हुआ ये कि जो मुगल साम्राज्य जैसे कमज़ोर हुआ, बहुत से राज पनपने लगे, जैसे हैदराबाद हो गया, निजाम मुल्क हो गया, ठीक है, जैसे हैदराबाद, अवध, तमाम सारी चीज़ें जो है छोटे छोटे राज पनपने लगे। तब हम लोग देखो क्या हुआ, फर्रुख सियार के काल में सत्रह सौ सत्रह में मुर्शिद कुली खां को बंगाल का सूबेदार जो है बनाया गया। आगे चल के मुगल साम्राज्य की कमज़ोर स्थिति का फायदा उठा करके उन्होंने क्या किया, स्वतंत्र राज्य की नींव डाली और राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद परिवर्तन करके लाया। इसके बाद सुजाउद्दीन सरफराज बनता है। फिर सत्रह सौ चालीस में क्या होता है, बिहार के नयाब अलीवर्दी खां, नयाब सूबेदार था अलीवर्दी खां और सरफराज खां के इनको गिरिया के युद्ध में हरा करके और मुगल साम्राज्य को दो करोड़ रुपए नजराना दे करके नवाब का पद जो है हस्तगत कर लेता है। इसके बाद इसकी मृत्यु के बाद जो है उस अलीवर्दी खां की जैसी मूर्ति होता है, मृत्यु होता है सत्रह सौ छप्पन में, पुत्री का पुत्र सिराजुद्दौला नवाब बनता है। सिराजुद्दौला क्या किया, नवाब बना। इसके बाद प्लासी का युद्ध होता है जिसमें सिराजुद्दौला की पराजय होती है, ठीक है। इसके बाद जो है प्लासी के युद्ध में अंग्रेज का नेतृत्व किया था रॉबर्ट क्लाइव ने, याद रखना है। इसके बाद फिर मीर जाफर बना नवाब, फिर मीर कासिम बना, मीर कासिम योग्य था, अंग्रेज इसे हटा दिया। फिर जो है बक्सर का युद्ध होता है और बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों का विजय होता है और अंग्रेजों की तरफ से किसने लड़ा था, हेक्टर मुनरो बक्सर का युद्ध किया था। इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ में, और इसके द्वारा अंग्रेजों को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्रदान की जाती है। तो उम्मीद है कि आप सब लोगों के समझ में आ गया होगा। बाकी अच्छा लगा हो तो, तो सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।